हेलो my dear ones, दिन की शुरुआत एक नई वीडियो के साथ और CBSE के एक अपडेटेड न्यूज़ के साथ। जैसे कि आप लोगों को पता चल ही गया होगा कि CBSE ने अपना न्यू सिलेबस रिवील कर दिया है और उस सिलेबस के अकॉर्डिंग हमें ये भी पता चल गया है कि भाई हमें टर्म वन में क्या-क्या पढ़नी है और टर्म टू में क्या-क्या पढ़ना है। ठीक है, टर्म टू के एग्जामिनेशंस कब होने वाली है? टर्म टू के एग्जामिनेशंस होने वाली है नवंबर दिसंबर। टर्म वन की एग्जामिनेशंस और टर्म टू की एग्जामिनेशंस कब होने वाली है? वो होने वाली है मार्च और अप्रैल में। क्लियर है? बट दोनों में जो मार्क्स होना है वो तो 50-50% की होने, मतलब 50 मार्क्स टर्म वन के लिए और 50 मार्क्स टर्म टू के लिए। क्लियर है? तो business Studies के सिलेबस में क्या-क्या चेंजेस आई है वो हमें देखना है। तो देखो, हमें जो टर्म वन के एग्जामिनेशन में देखनी है वो देखनी है वो टोटली एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होंगी। ठीक है, एमसीक्यू बेस्ड होंगी जिसमें, अ, केस स्टडीज भी छोटे-मोटे होंगे, वो सारे चीजें देखने को मिलेंगी। ठीक है, अल्टीमेटली जो हमारा टाइम स्पैन होगा वो टाइम होना है वो 90 मिनट का एग्जाम होगा, डेढ़ घंटा। क्लियर? और जो मार्किंग होगा वो मार्किंग होना है एग्जामिनेशंस जो देंगे वो 40 मार्क्स का और 10 मार्क्स जो होंगी वो फॉर प्रोजेक्ट। ये अच्छे तरीके से क्लियर करना है। ठीक है, तो जो 40 मार्क्स के लिए हमें जो पढ़नी है, जिसके एग्जामिनेशंस हम लोग देंगे, वो कैसे पढ़नी है, हमें business Studies के बुक को पढ़ना है। Business Studies में दो पार्ट है, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए का नाम है फाउंडेशन ऑफ बिजनेस और पार्ट बी का नाम है फाइनेंस एंड ट्रेड। तो सबसे पहले हमें कुछ नहीं देखना, हमें देखना है पार्ट ए। पार्ट ए में जितने सारे चैप्टर्स हैं सब अच्छे तरीके से पढ़ना है। ठीक है, तो पार्ट ए में देखना है तो देखेंगे कि पार्ट ए में टोटल छह सब छह चैप्टर्स हैं। क्लियर? पहला chapter evolution and fundamental of business, business है क्या ये देखना है। उसके बाद फॉर्म्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, इसमें हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे कैसे कितने कितने टाइप के फॉर्म्स होते हैं बिजनेस के वो। तो ये दोनों जो चैप्टर है ये याद रखना, ये बेसिक ऑफ business Studies है, मतलब ये सबसे ज्यादा स्कोरिंग चैप्टर है जो कितने मार्क्स को कैरी करेंगी वो 16 मार्क्स। क्लियर? द नेक्स्ट जो चैप्टर 3 और 4 जो है ना है वो chapter 3 public private and global enterprise और बिजनेस सर्विस। इसमें हम लोग देखेंगे कि क्या-क्या इंटरप्राइजेस देखने को मिलते हैं पब्लिकली, ग्लोबली और प्राइवेट सेक्टर के क्या-क्या है ये देखते हैं। और बिजनेस सर्विसेज, हमें बहुत सारे सर्विसेज होते हैं बिजनेस के, वो सारे पढ़नी है। तो ये दो चैप्टर मिलकर के हमें 14 मार्क्स को कैरी करेगी। क्लियर? और जो लास्ट का जो दो चैप्टर है ये थोड़ा सा इजी चैप्टर है, इसलिए इस पे ज़्यादा नहीं है, इस पे 10 मार्क्स है, बट ये भी है। तो अल्टीमेटली हमें कितना मिलना है, हमें मिलना है चैप्टर 1 2 3 4 से मिलना है 30 और चैप्टर 5 और 6 से मिलना है 10 मार्क्स, बस। तो टोटल कितना हो गया, 30 10 40, 40 प्लस 10 मार्क्स जो है वो क्या होना है, प्रोजेक्ट। तो प्रोजेक्ट के बारे में अच्छे तरीके से समझना है। देखो प्रोजेक्ट तो हमारे टीचर्स ही देंगे, अब टीचर जो भी देंगे उसके गाइडलाइंस के अनुसार के अकॉर्डिंग हमें काम करना पड़ेगा, और वो भी तो CBSE के गाइडलाइन को ही देखते हैं। ठीक है, तो उनके अकॉर्डिंग काम करना है। उसके बाद क्या होता है, ये जो 10 मार्क्स है, 10 मार्क्स एक्चुअली प्रोजेक्ट मिलेंगी एक, ठीक है, प्रोजेक्ट जो मिलना है वो एक ही प्रोजेक्ट होंगी, लेकिन ये प्रोजेक्ट जो है वो टोटली ओवरऑल, ओवरऑल पीरियड में दो बार इवैल्यूएट होंगी। एक बार होना है नवंबर दिसंबर में, नवंबर दिसंबर के लिए जो इवैल्यूएशन होंगी वो होगी 10 मार्क्स के लिए, और उसके बाद जब हमारा कंप्लीशन होगा, जब हमारा कंप्लीशन ऑफ ये होगा, प्रोजेक्ट होगा, जो हम लोग मार्च और अप्रैल के बीच में एक बार चेकिंग होना है, जो फाइनल चेकिंग होना है, वो 10 मार्क्स देंगी। मतलब प्रोजेक्ट एक ही होंगी लेकिन वो दो बार इवैल्यूएट होंगी और 10 10 मार्क्स पे सब डिवाइडेड होंगी। क्लियर है? टर्म 1 के लिए 10 मार्क्स और टर्म 2 के लिए जब हम लोग कंप्लीट करेंगे तो टर्म 2 के लिए भी हो जाएगा 10 मार्क्स। तो इस तरीके से प्रोजेक्ट के 10 10 मार्क्स डिवाइडेड है दोनों टर्म में। क्लियर है? तो अब हम लोग देख लेते हैं कौन सा टर्म 2। अगर बात की जाए टर्म 2 की तो वो कब होना है, वो होना है मार्च और अप्रैल में। क्लियर है? और टाइमिंग की अगर बात करें तो टाइमिंग जो मिलना है वो 90 मिनट्स ना होकर 120 मिनट्स, मतलब 2 घंटे की टाइमिंग होगी। ठीक है? और हमारा जो ये क्वेश्चन पैटर्न होगा वो सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, मतलब long answer type question, short answer type question, ये सारे क्वेश्चंस इसमें रहने हैं, तो अच्छे तरीके से पढ़ना है। ठीक है? तो ये तो हो गए टर्म 2 के क्वेश्चन पेपर की भी बात। और मार्किंग की बात करें तो हमें कितना एग्जाम देना है, 40, और कितने मार्क्स पे हमें प्रोजेक्ट मिलनी है, प्रोजेक्ट पे मिलनी है हमें 10 मार्क्स। 10 मार्क्स हमें टर्म 1 पे और 10 मार्क्स हमें टर्म 2 के लिए। तो यहाँ से तो टू ट्वेंटी खत्म कर दो। ठीक है? तो 40 मार्क्स पे हमें काम करना है। लास्ट जो पार्ट बी का हमारा टॉपिक है, पार्ट ए हम लोगों ने कितना पढ़ा, अगर सिंपल से बोले तो पार्ट ए टर्म 1 के लिए, पार्ट बी हमें टर्म 2 के लिए पढ़ना है। तो पार्ट बी क्या है, फाइनेंस एंड ट्रेड। इसमें 4 चैप्टर्स हैं, चैप्टर 7, चैप्टर 8, चैप्टर 9, चैप्टर 10। चैप्टर 7 और 8 मिलकर के हमें 20 मार्क्स देनी है और चैप्टर 9 और 10 मिलकर 20 मार्क्स देनी है। इस तरीके से 40 मार्क्स खत्म और 10 मार्क्स प्रोजेक्ट। तो ये था हमारा छोटा सा सिलेबस के डिस्कशन। और डिटेल में जानना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होंगी, उसे आप लोग गो थ्रू करना। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना और हमारे साथ बने रहने हैं। और अल्टीमेटली जितने क्वेश्चंस होंगे, जितने वीडियोस आनी है वो एमसीक्यू बेस्ड आनी है, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अपडेटेड न्यूज़ मिलते रहेंगे। तब तक के लिए stay with me, thank you.